सो हे गाइस, कैसे हैं आप सब? I hope सब बढ़िया होंगे। आज के इस वीडियो में कुछ इस तरह का professional resume बनाना सीखेंगे। यदि आप भी इस तरह का professional resume बनाना चाहते हैं तो इस video को पूरा देखें। हम आपको स्टेप बाय स्टेप बताएंगे इस तरह का resume कैसे बनाया जाता है। तो चलिए video को शुरू करते हैं।
सबसे पहले MS Word open करेंगे। MS Word open करने के लिए स्टार्ट मेन्यू में क्लिक करेंगे, वर्ड टाइप करके एंटर बटन प्रेस करेंगे और यहाँ पे ब्लैंक डॉक्यूमेंट में क्लिक करेंगे। उसके बाद MS Word open हो जाएगा। फिर यहाँ पे लेआउट में आना है, मार्जिन में क्लिक करेंगे, मार्जिन को नैरो करेंगे, ओरिएंटेशन में आकर के इसे पोर्ट्रेट करेंगे, साइज़ में आकर के इसको ए फोर साइज़ कर लेंगे। होम टैब में क्लिक करेंगे, यहाँ पे जिनके लिए आप resume बना रहे हैं उनका नाम लिख लेंगे, एंटर बटन प्रेस करेंगे और नीचे आ जाना है। यहाँ पे लिखेंगे एड्रेस, टैब बटन प्रेस करेंगे और फिर टैब बटन प्रेस करके यहाँ पे उनका एड्रेस लिख लेंगे। यहाँ पे जो स्पेस दे रहे हैं इसके लिए हम स्पेस बटन का यूज़ नहीं कर रहे हैं, टैब बटन का यूज़ कर रहे हैं। यहाँ पे मोबाइल नंबर लिखेंगे, फिर यहाँ पे ईमेल आईडी लिख लेंगे, इतने को सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे जो स्पेसिंग है इसमें आ जाएंगे और रिमूव स्पेस कर देंगे।
सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद बॉर्डर्स में क्लिक करेंगे, यहाँ पे बॉटम बॉर्डर्स में क्लिक कर देंगे। जो नेम लिखा है इसे सेलेक्ट करेंगे, फॉन्ट को चेंज करेंगे, जो भी स्टाइल आपको पसंद है उस स्टाइल को सेलेक्ट कर लीजिए। यहाँ पे हम ये जो फॉन्ट का कलर है इसे ब्लू रखेंगे। उसके बाद फॉन्ट का साइज़ इंक्रीज़ कर लेंगे। यहाँ पे एक फ़ोटो ऐड करेंगे। फ़ोटो ऐड करने के लिए इंसर्ट में जाएंगे, शेप्स में जाएंगे और यहाँ से एक रेक्टेंगल को सेलेक्ट करेंगे और ऐसे ड्रॉ कर लेंगे। शेप फिल में क्लिक करेंगे, पिक्चर्स में क्लिक करेंगे, फ्रॉम अ फाइल में क्लिक करेंगे। जहाँ पे भी आपका फ़ोटो रखा हुआ है उस फ़ोटो को सेलेक्ट कर लीजिए, आपका फ़ोटो ऐड हो जाएगा। यहाँ पे नीचे में क्लिक करेंगे और यहाँ पे लिखेंगे career objectives, enter button press करेंगे और यहाँ पे जो भी डिस्क्रिप्शन लिखना चाहते हैं वो यहाँ पे लिख दें। इसमें का जो टेक्स्ट है वो नीचे भी आ रहा है, तो क्या करेंगे, इसे सेलेक्ट करेंगे और फॉन्ट को एक बार छोटा कर देंगे। करियर ऑब्जेक्टिव्स को सेलेक्ट करेंगे, यहाँ से हम शेडिंग में क्लिक करेंगे और यहाँ पे ब्लू कलर को सेलेक्ट करेंगे। फॉन्ट का जो कलर है इसे वाइट कर लेंगे और इसे बोल्ड भी कर लेंगे। अब यहाँ पे क्लिक करेंगे, फिर एंटर बटन प्रेस करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे एक्सपीरियंस, जो भी आपको एक्सपीरियंस है वो सबका विवरण आपको यहाँ पे लिखना है।
इतने को सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे स्पेसिंग में आकर के स्पेसिंग को रिमूव कर देंगे। ये जो एक्सपीरियंस लिखा है इसको क्लिक करेंगे और इसे अपर केस कर लेंगे। यहाँ पे हम शेडिंग में आ जाएंगे और फ़ॉन्ट का कलर वाइट करेंगे, बोल्ड कर लेंगे। उसके बाद ये जो संस्था या कंपनी का नाम है उसे सेलेक्ट करेंगे, कंट्रोल के साथ फिर दूसरे को सेलेक्ट करेंगे, कंट्रोल के साथ तीसरे को भी सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पे हम बोल्ड में क्लिक कर लेंगे, ये बोल्ड हो जाएगा। उसके बाद जो आपका पद था वहाँ पे उसे सेलेक्ट करेंगे, कंट्रोल के साथ इसे भी सेलेक्ट करेंगे और कंट्रोल के साथ इसे भी सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद इसे हम इटैलिक कर लेंगे। अब ये जो ईयर है यानी कि जब से जब तक आपने किया है उसे सेलेक्ट कर लेंगे और इसका जो फॉन्ट का कलर है उसे थोड़ा सा लाइट कर लेंगे। यहाँ पे लिखेंगे education qualifications. Enter button press करेंगे, इंसर्ट टैब में आएंगे, यहाँ पे टेबल्स में क्लिक करेंगे, इंसर्ट टेबल में क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको जितना कॉलम चाहिए और जितना रो चाहिए एंटर कर लीजिए। उसके बाद फिर यहाँ पे हम नीचे में, अ, ओके बटन है, यहाँ पे हम ओके में क्लिक कर देंगे। उसके बाद फिर यहाँ पे टेबल में जो जो फील्ड आपने देना है वो फील्ड को लिख दीजिए। जैसे हम ले लेते हैं सीरियल नंबर, एकेडमिक क्वालिफिकेशंस। यहाँ पे अपना पूरा विवरण लिख लेना है, दसवीं बारहवीं ग्रेजुएशन जो जो आपने किया है सभी का विवरण यहाँ पे लिख लेना है। तो मैं जल्दी से लिख लेता हूँ, उसके बाद फिर आपको दिखाता हूँ। सभी विवरण को लिख लेने के बाद यहाँ पे जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन लिखा है इसे सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे शेडिंग में क्लिक करेंगे, फॉन्ट का कलर को वाइट करेंगे और ये जो टेक्स्ट है इसे हम बोल्ड कर देंगे। ये जो टेबल बनाया है हमने इसमें क्लिक करेंगे, टेबल डिज़ाइन टैब में क्लिक करेंगे और यहाँ से जो भी डिज़ाइन आपको पसंद है उस डिज़ाइन में क्लिक कर लीजिए। यहाँ पे क्लिक करेंगे और लिखेंगे personal details, enter button press करेंगे और यहाँ पे जो भी आपका पर्सनल डिटेल्स है, जो जो फील्ड आपको देना है वो सब यहाँ पे डिटेल्स लिख दीजिए। अब ये जो हमने पर्सनल डिटेल्स लिखा हुआ है इसे सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे जो स्पेसिंग है उसे रिमूव करेंगे। उसके बाद यहाँ पे बॉर्डर है इसे हम कर देंगे ऑल बॉर्डर्स। फिर पर्सनल डिटेल को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे हम इसको शेडिंग लगा देंगे, फॉन्ट का कलर वाइट रखेंगे और इसे बोल्ड कर लेंगे। यहाँ पे नीचे में हम लिखेंगे डिक्लेरेशन।
इसे सेलेक्ट करेंगे, शेडिंग लगा देंगे और इसका जो फॉन्ट कलर है इसे वाइट कर देंगे और बोल्ड भी कर लेंगे। फिर यहाँ पे एंटर बटन प्रेस करेंगे और यहाँ पे लिखेंगे डेट और उसके बाद टैब बटन प्रेस करेंगे और यहाँ पे लिखेंगे सिग्नेचर। सो गाइज, resume बन गया। अब इसे हम पीडीएफ में सेव करना चाहते हैं तो पीडीएफ फॉर्मेट में सेव करने के लिए क्या करेंगे, यहाँ पे जो फाइल ऑप्शन है इसमें क्लिक करेंगे और यहाँ पे सेव एज में क्लिक करेंगे, ब्राउज में क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो फॉर्मेट है इसे हम क्या कर लेंगे, पीडीएफ। उसके बाद फिर यहाँ पे जो भी नाम देना है नाम दे दीजिए और सेव में क्लिक कर दीजिए। तो ये जो resume है पीडीएफ फॉर्मेट में सेव हो जाएगा।